दोस्तों, स्क्रीन पर जो ये ग्राफ आपको दिख रहा है, ये दुबई से इंडिया के पुणे शहर को आने वाले लोगों की संख्या को दर्शाता है। इसमें आप साफ देख सकते हैं कि किस तरह 2015 के बाद से दुबई से पुणे आने वाले यात्रियों की संख्या में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिली है। अब ऐसा इसलिए क्योंकि 2015 में जब पुणे से दुबई तक की हवाई सेवा चालू की गई थी, तब इन पर्टिकुलर शहरों के बीच कोई साधन का सीधा रास्ता नहीं था, जिसके चलते यहाँ के रहने वाले बहुत से लोगों को या तो मुंबई होकर दुबई जाना पड़ता था या तो फिर भारत के किसी और शहर से होकर दुबई जाना पड़ता था। लेकिन साल 2015 के बाद से लोगों की ये समस्या खत्म हो गई और यहाँ के लोग वहाँ और वहाँ के लोग यहाँ आसानी से बिना कोई दिक्कत के आने जाने लगे। लेकिन समय के साथ ये देखा गया कि अधिकतर लोग जो कि दुबई नहीं जा सकते या दुबई जैसे महंगे शहर में अपना आशियाना नहीं बना सकते, वो लोग पुणे में आकर बसने लगे और देखते ही देखते पुणे शहर अब इंडिया का दुबई कहा जाने लगा है। अब ऐसा क्यों और किस लिए है और क्या सच में पुणे शहर इंडिया का दुबई है? आइए जानते हैं हमारे आज के इस वीडियो में। दोस्तों, अगर बात करें पुणे शहर की तो ये महाराष्ट्र राज्य का दूसरा सबसे बड़ा शहर है और बड़ा होने के साथ साथ महाराष्ट्र की इकोनॉमी का एक बड़ा हिस्सा भी यहीं से आता है। सिर्फ इतना ही नहीं, आज ये कई सारी इंडस्ट्रीज का हब भी बन चुका है। यहाँ आपको बड़ी से बड़ी कंपनीज के ऑफिसेज भी देखने को मिल जाएंगे। न सिर्फ बड़ी बड़ी कंपनीज बल्कि यहाँ आपको तरह तरह के स्टार्टअप्स भी देखने को मिलेंगे। वैसे तो हर राज्य का अपना एक आईटी हब है, लेकिन फिर भी बात करें इंडिया के जाने माने आईटी हब सिटीज की तो उसमें दिल्ली और बेंगलोर के बाद अगर किसी सिटी का नाम आता है तो वो है पुणे। आज के समय में पुणे शहर जो कि आईटी हब बनकर उभरा है, वो किसी समय में शक्तिशाली मराठा साम्राज्य का केंद्र हुआ करता था, जिसके चलते ये शहर सांस्कृतिक रूप से भी एक धरोहर के समान है और यहाँ की हर जगह पर आपको मराठा साम्राज्य की झलक देखने को मिल जाएगी। इसलिए इसे महाराष्ट्र की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में भी जाना जाता है। सिर्फ इतना ही नहीं दोस्तों, पुणे में इस समय इंडिया के कुछ नामचीन कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज भी मौजूद हैं, जो कि अपने आप में ही लाजवाब हैं, जिसके चलते यहाँ देश से ही नहीं बल्कि विदेशों से भी बच्चे पढ़ने आते हैं। कई कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज का घर होने के नाते पुणे शहर को प्रेस्टिजियस एजुकेशनल डेस्टिनेशन के रूप में भी जाना जाने लगा है, जिसके चलते पुणे शहर ने the Oxford of the East नाम की उपाधि भी प्राप्त की है, जो कि अपने आप में ही बेहतरीन है। आज के समय में पुणे शहर न सिर्फ आईटी और एजुकेशनल फील्ड में बल्कि कल्चरल एक्टिविटीज जैसे कि क्लासिकल म्यूजिक, थिएटर, स्पोर्ट्स और लिटरेचर फील्ड्स में भी बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है, जिसका नतीजा ये है कि हाल ही में आई एक ऑफिशियल रिपोर्ट के अनुसार पुणे शहर रहने के लिए इंडिया का दूसरा सबसे पसंद किया जाने वाला शहर है। भारतीय लोग इस शहर से बेहद कनेक्ट रहे हैं और उनसे ऐसा भी सुनने को मिलता है कि जो भी एक बार इस शहर में आकर रहकर देख ले वो कभी भी इस शहर को छोड़ के नहीं जा पाता है।
लोगों की इस जिज्ञासा को देखते हुए यहाँ की सरकार ने भी यहाँ लगातार महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं, जिसमें से सबसे पहला कदम ये है कि पुणे शहर को इंडिया के 109 स्मार्ट सिटीज में से एक का दर्जा दिया गया है। और इतना ही नहीं, इस शहर को स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित करने के लिए अब तक 5.2 बिलियन यूएस डॉलर से ज्यादा का खर्चा किया जा चुका है, जिसका नतीजा ये है कि आज यहाँ पर ऊंचे ऊंचे स्काई स्क्रैपर्स देखने को मिल जाते हैं। और तो और लोगों के यहाँ से वहाँ तक जाने के लिए एक से बढ़कर एक साधन के जरिए भी मौजूद हैं। आप चाहे तो मेट्रो से जाएं या पब्लिक ट्रांसपोर्ट से या फिर किसी अन्य साधन से, आपको एक मर्तबा भी ये महसूस नहीं होगा कि आप इंडिया के किसी शहर में हैं, जिसके चलते दिन पर दिन ये शहर लोगों की पहली पसंद बनता जा रहा है। और तो और यहाँ के लोग ये भी मानते हैं कि आने वाले समय में ये शहर इंडिया का सबसे बड़ा फाइनेंशियल कैपिटल बनकर उभरेगा। अगर आंकड़ों की माने तो ये सच भी हो सकता है, क्योंकि जिस स्पीड से पुणे शहर तरक्की कर रहा है, आने वाले समय में इंडिया का दुबई कहे जाने वाला ये शहर दुबई जैसे शहर को भी टक्कर दे सकता है। लेकिन असल में इसको होने में अभी काफी टाइम लगेगा, क्योंकि दुबई जैसा दिखना और असल में वैसा होने में काफी बड़ा अंतर है। लेकिन फिर भी लोगों का पुणे शहर को इंडिया का दुबई कहने के पीछे का असल कारण दोनों शहरों के बीच मिलते जुलते कारणों को माना जाता है, जिसमें से पहला कारण तो हम आपको बता ही चुके हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में तो पुणे शहर दुबई को टक्कर दे ही रहा है। वहीं अगर दूसरी वजह को देखें तो वो है डेमोग्राफिक प्रोफाइल। आसान शब्दों में कहें तो इस केस में किसी शहर में रहने वाले लोगों के पढ़े लिखे होने के दर का विवरण का विश्लेषण किया जाता है, जिसके आधार पर उस शहर को जज किया जाता है कि क्या वो सच में तरक्की के मार्ग पर आगे बढ़ रहा है या नहीं। अगर पुणे शहर की बात करें तो यहाँ की आबादी का बासठ प्रतिशत हिस्सा 30 साल से कम आयु के युवा लोगों का है और ये हिस्सा ही यहाँ के विकास का सबसे बड़ा जरिया है। वो कहते हैं ना, जिस देश के युवा जितने विकसित होंगे वो देश उतना ही विकसित होगा, और पुणे के केस में भी कुछ ऐसा ही है। यहाँ का युवा शहर के विकास में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहा है और आम नागरिक होने के नाते वो जो भी कर सकता है वो कर रहा है। अब ये सोच उसी के अंदर होगी जो अपना हित छोड़कर देश और अपने शहर का विकास सोचेगा, और ऐसा तभी हो सकता है जब वो व्यक्ति लिटरेट होगा। और अगर बात करें पुणे शहर के लिटरेसी रेट की तो वो छियासी प्रतिशत है। जहां पुरुषों में ये रेट नब्बे प्रतिशत है तो वहीं महिलाओं में ये रेट इक्यासी प्रतिशत है, जो कि इंडिया के किसी भी शहर के एवरेज लिटरेसी रेट से ज्यादा है, जो कि अपने आप में ही एक बड़ी बात है। और इसी का नतीजा है कि यहाँ एक विकसित समाज की धारणा को इतने अच्छे स्तर पर संचालित किया जा सका है। हालांकि इसका कंपैरिजन दुबई के लिटरेसी रेट से करें तो उसके मामले में अभी पुणे थोड़ा सा पीछे है, क्योंकि 2024 के आंकड़ों के मुताबिक यूएई का एवरेज लिटरेसी रेट पिचानवे प्रतिशत के आसपास है, जो कि पुणे शहर से काफी ज्यादा है। लेकिन एक न एक दिन इंडिया का दुबई कहे जाने वाला पुणे शहर दुबई के इस लिटरेसी रेट को जरूर मैच करेगा।
इसके अलावा भी दोस्तों एक वजह है जहां पर पुणे शहर दुबई की बराबरी कर रहा है और वो है ग्लोबलाइजेशन ऑफ इंडस्ट्रीज। जी हाँ दोस्तों, जहां आप देखते हैं कि दुबई में बड़ी से बड़ी कंपनीज और ब्रांड्स आज की तारीख में वहां राज कर रहे हैं और कोई भी ऐसी बड़ी कंपनीज नहीं है जो कि आपको दुबई में देखने को ना मिले। वहीं बात करें पुणे की तो यही बात हमारे पुणे शहर में भी देखने को मिलती है। यहाँ देश की बड़ी से बड़ी कंपनीज के इंडस्ट्रीज मौजूद हैं, फिर चाहे वो टाटा हो या महिंद्रा। सिर्फ देश ही नहीं बल्कि विदेशों की भी जानी मानी कंपनीज जैसे मर्सिडीज, एप्पल और अमेजन आज बड़े स्तर पर काम कर रही हैं और जगह जगह पर आपको उनके आउटलेट्स और शोरूम्स भी देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों इस स्तर पर इंडस्ट्रीज के ग्लोबलाइजेशन के पीछे पुणे सरकार का भी बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि अगर वो इन कंपनीज को सस्ती दरों पर जमीन उपलब्ध ना कराती और उन पर कम टैक्स ना लगाती तो ये कंपनीज कभी भी यहाँ अपने प्लांट्स ना लगाती और ना ही पुणे शहर की रंगत चेंज हो पाती। इसलिए पुणे शहर के विकास में जितना हाथ वहाँ के लोगों और इन कंपनीज का है, उतना ही हाथ यहाँ की लोकल सरकार का भी है। दोस्तों ये तो बात हो गई इंडस्ट्रीज की। आइए अब आपको एक और चीज से वाकिफ करवाते हैं जिसमें सीधे पुणे शहर दुबई को टक्कर दे रहा है और वो है पुणे शहर का टूरिज्म। जी हाँ दोस्तों, ये सच है, जहां आज दुबई अपने टूरिज्म के लिए वर्ल्ड वाइड फेमस है और लगभग हर देश के लोग यहाँ घूमने और मनोरंजन के लिए आते हैं। वहीं अगर बात करें पुणे शहर की तो लोगों के मन में ये भावना तो जरूर आती है कि पुणे शहर में क्या ही होगा घूमने को और क्या ही लोग यहाँ घूमते होंगे। अगर आप भी ऐसा सोच रहे हैं तो आपको बता दें कि पुणे शहर कई आधुनिक और पौराणिक जगहों के लिए फेमस है। यहाँ पर जैसा कि हमने आपको बताया कि मराठा साम्राज्य के कई किले और इमारतें आज भी मौजूद हैं। वहीं आधुनिक जगहों की बात करें तो पुणे शहर अपने अद्भुत आर्किटेक्चर के लिए बेहद पसंद किया जाता है और देश से ही नहीं बल्कि विदेशों से भी लोग यहाँ इसे देखने आते हैं। दोस्तों ना सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए बल्कि पुणे शहर अपने प्राकृतिक दृश्यों के चलते भी दुबई से काफी मेल खाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि वो कैसे, तो आपको बता दें कि पुणे शहर अपने बीच के लिए वैसे ही पसंद किया जाता है जैसे कि दुबई अपने रेगिस्तान के लिए। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो बीच और रेगिस्तान में काफी अंतर है, लेकिन ये वो चीजें हैं जो इन दोनों शहरों की जान है और कहीं ना कहीं इनकी सबसे पहली पहचानों में से एक रही हैं, इसलिए इन दोनों को कैसे भुलाया जा सकता है। दोस्तों ये कुछ वजह हैं जिनके चलते आजकल लोग पुणे शहर को इंडिया का दुबई कहते हैं, लेकिन असल में तो पुणे शहर को दुबई जैसा बनने में काफी समय लगेगा। वैसे आपको क्या लगता है, आप क्या विचार रखते हैं, क्या सच में पुणे शहर आने वाले समय में दुबई की बराबरी कर सकता है? हमें अपनी राय comment में जरूर बताएं। जाने से पहले वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही और वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर सेट कर लें। धन्यवाद।